ब्रिटिश संसद के अंतर्गत आज हम अध्ययन करने जा रहे हैं लोक सदन की शक्तियाँ और उसका महत्व। ब्रिटिश संसद के बारे में मैंने आपको बताया था कि ब्रिटिश संसद द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका है, उसके दो सदन हैं, लोक सदन जिसे निम्न सदन भी कहते हैं और इसे कॉमन सभा के नाम से भी जाना जाता है, और उसका जो उच्च सदन है वो है लॉर्ड सभा। आज इस लेक्चर में हम लोक सदन की शक्तियाँ और उसके महत्व के बारे में चर्चा करेंगे। जब लोक सदन की शक्तियों की बात की जाती है तो सबसे पहले शक्ति आती है उसकी व्यवस्थापिका अर्थात कानून निर्माण की शक्ति। देखिए, ब्रिटेन में संसद में राजा, लॉर्ड सभा और लोक सदन तीनों सम्मिलित हैं, किंतु व्यवहार में संसद की समस्त शक्तियों का प्रयोग लोक सदन के द्वारा ही किया जाता है। इसके पीछे कारण ये है कि लोक सदन के सदस्य जनता के द्वारा निर्वाचित होते हैं, उनमें लोकप्रिय संप्रभुता निहित होती है, जबकि लोकसभा के सदस्य या तो वंशानुगत आधार पर अपने पद को प्राप्त करते हैं या फिर सम्राट के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। तो जब हम व्यवस्थापिका की का, कानून निर्माण शक्ति पर बात करते हैं तो कानून निर्माण की अंतिम शक्ति लोक सदन के पास है। देखिए, दो प्रकार के विधेयक होते हैं, साधारण विधेयक और वित्त विधेयक। जो साधारण विधेयक है वो यद्यपि संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है, लेकिन जितने भी महत्वपूर्ण विधेयक हैं वो लोक सदन में ही पेश किए जाते हैं। लोक सदन में पास होने के पश्चात वो लॉर्ड सभा में जाते हैं। अब लॉर्ड सभा क्या है, उसमें आवश्यक संशोधन कर सकती है, उसमें सुझाव दे सकती है, लेकिन उन संशोधनों को मानना या न मानना कॉमन सभा के ऊपर निर्भर करता है। और मान लीजिए लोक सदन के द्वारा कोई कानून पारित किया जाता है तो लॉर्ड सभा उसे केवल एक वर्ष तक रोक सकती है। एक वर्ष के पश्चात उसको पास करना होगा, उस विधेयक को अपनी स्वीकृति देनी होगी। तो जो साधारण विधेयक है, साधारण विधेयक में अंतिम शक्ति लोक सदन के पास है। और जो वित्त विधेयक हैं, वित्त विधेयक लॉर्ड सभा में पेश नहीं किए जाते, पहले वो लोक सदन या कॉमन सभा में पेश किए जाते हैं और कॉमन सभा के बाद लॉर्ड सभा के पास आते हैं। लॉर्ड सभा उस पर विचार विमर्श कर सकता है, सुझाव दे सकता है, लेकिन वो अधिक से अधिक एक महीने तक उसको रोक सकता है। उसके बाद उसको उसकी स्वीकृति देनी होगी। तो धन विधेयक पर अंतिम शक्ति भी लोक सदन के पास है। तो जब हम व्यवस्थापिका की, सॉरी, संसद की व्यवस्थापिका संबंधी शक्तियों की चर्चा करते हैं तो व्यवस्थापिका संबंधी शक्तियों का समस्त प्रयोग लोक सदन के द्वारा ही किया जाता है। जो लोक सदन है वो देश के प्रत्येक स्थान, वस्तु और व्यक्ति के संबंध में कानून बना सकता है और सबसे बड़ी बात है कि उसकी शक्ति पर न्यायिक पुनरावलोकन जैसा कोई बंधन नहीं है। हम भारत के संदर्भ में देख सकते हैं, यद्यपि भारत की संसद, विशेषकर लोकसभा, कानून निर्माण के क्षेत्र में स्वतंत्र है, वो किसी भी विषय पर कानून बना सकती है, लेकिन वो कानून संविधान के अनुसार होना चाहिए, उसकी आत्मा के अनुकूल होना चाहिए। यदि वो विधेयक संविधान के अनुसार नहीं है, वो कानून संविधान के अनुसार नहीं है, तो हमारा जो सर्वोच्च न्यायालय है उसे अवैध घोषित कर सकता है। लेकिन ब्रिटेन में न्यायिक पुनरावलोकन जैसी कोई भी शक्ति न्यायालय के पास नहीं है। तो लोक सदन के द्वारा किसी भी विषय, किसी भी स्थान और किसी भी व्यक्ति के बारे में जो भी कानून बना दिया जाता है, उस कानून को चुनौती नहीं दी जा सकती, उस कानून को चैलेंज नहीं किया जा सकता। तो एक तरह से लोक सदन की जो व्यवस्थापिका संबंधी शक्ति है, जो कानून निर्माण की शक्ति है, वो सर्वोच्च शक्ति है, उस पर किसी प्रकार का बंधन नहीं है। इसी तरह जब हम लोक सदन की कार्यपालिका शक्तियों की चर्चा करते हैं तो कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग भी लोक सदन, यानी कि उसमें लोक सदन अधिक शक्तिशाली है लोकसभा की तुलना में। देखिए, ब्रिटेन में संसदीय शासन प्रणाली है। संसदीय शासन प्रणाली में दो प्रकार की कार्यपालिका होती है, नाम मात्र की और वास्तविक। जो सम्राट है वो नाम मात्र की कार्यपालिका का अध्यक्ष है, जबकि प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद वास्तविक कार्यपालिका है।
और संसदीय शासन प्रणाली होने के कारण प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद अपने कार्यों के प्रति लोक सदन के प्रति उत्तरदायी होते हैं। साधारणतः हम कह देते हैं कि कार्यपालिका संसद के प्रति उत्तरदायी है, लेकिन वास्तविक रूप में कार्यपालिका संसद के सदन, लोक सदन के प्रति उत्तरदायी है, लॉर्ड सभा के प्रति उसका कोई भी उत्तरदायित्व नहीं है। इसी तरह हम यदि और शक्तियों का अवलोकन करते हैं तो जो कार्यपालिका है वो उस पर लोक सदन नियंत्रण रखता है। कैसे? प्रश्न, पूरक प्रश्न पूछकर, काम रोको प्रस्ताव पेश करके, अविश्वास का प्रस्ताव पेश करके, ठीक है। और मान लीजिए लोक सदन ने अविश्वास का प्रस्ताव पेश कर दिया और वो पास हो गया, तो फिर प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल को अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ता है। इसी तरह लोक सदन प्रश्न पूछकर और काम रोको प्रस्ताव पेश करके कार्यपालिका की शक्तियों पर अंकुश रखते हैं, उसे निरंकुश नहीं होने देते। मान लीजिए कार्यपालिका के द्वारा कोई ऐसा कार्य किया जाता है जिससे में जनहित की अवहेलना होती है, तो ऐसे कार्यों की आलोचना लोक लोक सदन में खुलकर होती है और लोक सदन प्रश्न पूछकर उसके कार्यों की आलोचना करके कार्यपालिका पर नियंत्रण रखता है। सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि लोक सदन के पास शासन को मर्यादित करने की और लोकतंत्र की रक्षा करने की महत्वपूर्ण शक्ति प्राप्त है। लोक सदन की इसी शक्ति के दृष्टिगत रखते हुए विंस्टन चर्चिल ने उसे स्वतंत्रता की रक्षा का दुर्ग कहा है और जेनिंग्स ने उसे आलोचना का मंच व लोकमत का केंद्र कहा है। तो हम कह सकते हैं कि जो संसद है, संसद की चाहे कानून निर्माण की शक्ति है या फिर कार्यपालिका पर नियंत्रण रखने की शक्ति है, इन शक्तियों का वास्तविक प्रयोग लोकसभा के द्वारा नहीं बल्कि कॉमन सभा के द्वारा किया जाता है। इसी तरह हम कॉमन सभा की वित्तीय शक्तियों पर भी नज़र देखते हैं। देखिए, जो वित्त विधेयक है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, वित्त विधेयक पहले लोक सदन में पेश होगा और उसके बाद लोकसभा में पेश किया जाएगा और लोकसभा उसे केवल एक माह तक रोक सकती है।
और लॉर्ड सभा के द्वारा यदि कोई संशोधन किया भी जाता है तो वो लोक सदन की इच्छा पर है कि उस संशोधन को स्वीकार करे या ना करे। तो वित्त विधेयक के संदर्भ में अंतिम शक्ति लोक सदन के पास है। इसके अतिरिक्त जो बजट है, बजट भी कॉमन सभा में ही पेश किया जाता है। कॉमन सभा को बजट के संबंध में अंतिम अधिकार प्राप्त है। इंग्लैंड में एक कहावत है कि राजकोष जनता के अधिकार की वस्तु है और जो कॉमन सभा या हम कह सकते हैं जो लोक सदन है, वो जनता का प्रतिनिधित्व करता है और बजट के माध्यम से वो राजकोष पर नियंत्रण रखता है। राजकोष का प्रयोग कैसे करना है उस पर लोक सदन का नियंत्रण रहता है। तो हम कह सकते हैं कि संसद का जो लोक सदन है उसके पास वित्तीय शक्तियाँ भी पर्याप्त हैं। इसके अतिरिक्त कॉमन सभा या लोक सदन के पास अन्य महत्वपूर्ण कार्य भी हैं, जैसे जनता की राय की अभिव्यक्ति करना, जनता की शिकायतों को दूर करना, लोगों को शिक्षण देना। देखिए, जनता की जो भी शिकायत होगी वो जनता अपनी शिकायतों को सबसे पहले अपने प्रतिनिधियों के समक्ष रखेगी। वो प्रतिनिधि उन शिकायतों को फिर सरकार के समक्ष रखते हैं और उन शिकायतों को दूर करने का प्रयास करते हैं। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि जो लोक सदन है वो विश्व का शक्तिशाली प्रथम सदन है। अब जो विश्व का शक्तिशाली प्रथम सदन है, इसको हम कुछ बिंदुओं के माध्यम से और स्पष्ट कर सकते हैं। उसे स्पष्ट करने से पहले मैं आपको सर एडवर्ड कोक की कोटेशन बताना चाहूँगी। उन्होंने कहा कि संसद की शक्ति तथा अधिकार क्षेत्र इतना सर्वोपरि तथा पूर्ण है कि उसकी सीमाएँ नहीं बांधी जा सकती। और ब्लैकस्टोन ने क्या कहा है कि वह प्रत्येक संभव कार्य कर सकती है जो प्रकृति से अशक्य न हो। यद्यपि यह कोटेशन संसद के संदर्भ में है, लेकिन वास्तव में यह लोक सदन के ऊपर ही खरी उतरती हैं। अब जो लोक सदन है, जो कॉमन सभा है, वो विश्व का सबसे महत्वपूर्ण, सबसे शक्तिशाली निम्न सदन माना जाता है और इस कारण से जो लोक सदन है वो संसद का पर्याय बन गया है। ब्रिटेन में संसद शब्द का व्यवहार में मतलब कॉमन सभा या लोक सदन से है और यह कहा जाता है कि मंत्रिमंडल संसद के प्रति उत्तरदायी है, जबकि वह केवल कॉमन सभा के प्रति ही उत्तरदायी होता है।
कॉमन सभा के अधिक शक्तिशाली होने के पीछे दूसरा मुख्य कारण है कि वहाँ पर न्यायालय के पास न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति नहीं है। न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति के अभाव में लोक सदन किसी भी विषय पर कानून बना सकता है और उसके द्वारा बनाए गए कानूनों को अवैध घोषित नहीं किया किया जा सकता। इसके अतिरिक्त संसद को या हम कह सकते हैं लोक सदन को यह अधिकार प्राप्त है, वो संविधान के किसी भी हिस्से में साधारण बहुमत से ही संशोधन कर सकती है। अब आप खुद देखिए कि चाहे कानून निर्माण की शक्ति, चाहे सरकार पर नियंत्रण की शक्ति हो या फिर संविधान में संशोधन की शक्ति है, अं, अंतिम जो शक्ति है वो लोक सदन के पास है। लोकसभा केवल नाम मात्र का ही सदन है। अब लोकसभा की शक्तियाँ क्यों की नाम मात्र की हैं, तो इसलिए जो लोक सदन है वो स्वाभाविक रूप से शक्तिशाली निम्न सदन बन गया है। इसी कारण से उसे विश्व का सर्वाधिक शक्तिशाली निम्न सदन की संज्ञा भी दी जाती है। लेकिन इसका अभिप्राय ये नहीं है कि लोक सदन इतना शक्तिशाली है कि वो निरंकुश बन जाए या अपनी शक्तियों का मनमाने तरीके से प्रयोग कर सके, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया है कि कानून निर्माण की शक्तियाँ असीमित हैं, वो किसी भी विषय पर कानून बना सकते हैं और ना ही उसके कानूनों को न्यायालय के द्वारा अवैध घोषित किया जा सकता है। लेकिन संसद के ऊपर नियंत्रण रहता है। पहला नियंत्रण तो जनता का है, क्योंकि लोक सदन के जो सदस्य हैं वो जनता के द्वारा निर्वाचित होते हैं और उसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। पाँच वर्ष के पश्चात उन्हें पुनः जीतकर लोक सदन में आना होता है, तो वो ऐसा कोई भी कार्य नहीं करेंगे जो जनता के, जिसमें जनता के हितों की अवहेलना होती है। दूसरा, यद्यपि लोक सदन कैबिनेट पर नियंत्रण रखता है, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद उसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, लेकिन लोक सदन का महत्व तभी तक है जब तक कैबिनेट में उसका समर्थन है। मान लीजिए कैबिनेट में उसका समर्थन नहीं है तो प्रधानमंत्री कभी भी सम्राट को लोक सदन को विघटित करने की सिफारिश कर सकता है।
तो इस तरह हम कह सकते हैं कि यद्यपि इंग्लैंड का लोक सदन एक शक्तिशाली निम्न सदन है, ठीक है, उसकी असीमित शक्तियाँ हैं, लेकिन उसके ऊपर जनता का नियंत्रण है। और दूसरी बड़ी बात, वहाँ की जनता परंपराओं का अनुसरण करती है और संसद से भी ये उम्मीद रखी जाती है कि वो परंपराओं का अनुसरण करेगी और जनता के हितों की अवहेलना नहीं करेगी। धन्यवाद।